वेल्कम टू अल्टरा हिंदी मैं हूँ गौरव और आज जरा कलम बढ़ाएंगे वक्त में जरा पीछे की तरफ जहां पर एक बड़ी अच्छी फिल्म बहुत ही उंदा फिल्म हाफ टिकेट हमारे सामने आती है किशोर कुमार और मदुबाला की रोमैंटिक केमिस्ट्री इस फिल्म के गाने वहाद ही पसंद किये गए थे यह वो दौर था जब किशोर कुमार एक्टिंग में ज्यादा मसरूफ थे और संगीत में जरा कम और फिल्म हाफ टिकेट के अंदर किशोर दाने लता मंगेशर भी चुट्की कर दी थी जी हाँ इस गाने को जरा आप देखिए इसमें लता जी के जगह किशोर कुमार ही गा रहे हैं लड़की और लड़के की आवाज भी इस फिल्म के अंदर एक ऐसा सीन आता है जिसे देख के मानू बढ़ जाता है कि शोले फिल्म में जब अमिताब बच्चत वीरू की शादी का प्रस्तार लेकर मौसी के पास जाते हैं तो क्या क्या बाते बोलते हैं और वही सीन बहुत बरस पहले फिशोर कुमार इनाट कर चुके हैं एक आधबार गाना सुनने चले गए तो उस दोर के विलन प्रांट साहब ने भी हाफ टिकेट में जबर्दस काम किया था चुप चाप एक हीरा बच्चे बने किशोर कुमार की जिम में डाल दिया था और फिर अपने भदीजे के पीछे ये भागते रहे चाचा भदीजे का शरण नाम हाफ टिकेट इसले रखा गया क्योंकि किशोर कुमार के पास इतने पैसे नहीं कि फुल टिकेट ले सकें इसलिए बच्चे का भेज बना पर यह पांच जाते हैं और उस हाफ टिकेट को लेने के बाद किशोर कुमार वह अंगामा मचाते हैं कि पूरी की बोगी गाती है और ट्रेन में किशोर्दा की मुलाकात होती है मदुबाला के साथ और फिर शिल्सलेवार मुलाकाते चलती रहती है रोमाइंस बहता रहता है और एक दिन वह राज खुल जाता है कि किशोर कुमार बच्चे नहीं तरहसल बढ़े हैं तुमने मेरी श्राफात कनाजया साधा उठाया है तुमने मुझे धोका दिया है तुमने बच्चा बनकर मुझे बेवापूर बनाया है तुमने मुझे जुट बोना है सलिल चौधरी का म्यूजिक ला जवाब है हर एक गाना एक गहरी छाप छोड़ता है चांद रात तुम हो साथ क्या करे हजी अब तो दिल मचल मचल गया दिल का एत बार क्या करोगे जी कल जो ये बदल बदल गया ये फिल्म उस जमाने की भी बात आपके सामने रखती है जहां पर पिता अपने बेटे के पीशे पड़ा रहता था कि आप शादी कर ले अब शादी कर ले और उसी शादी से बचने के लिए किशोर कुमार घर से भागते हैं और रोमैंस के जंजाल में बफ़ जाते हैं और शादी से कैसे बचेंगे साहब मेरा बेटा नहीं किसले जनम का दुश्मन है दुश्मन अब मैं तुझे इस घर में एक मिनट भी नहीं रहने देना आता हूँ अच्छा लैकन वैट फिल्म में ये एक जवर्दस नगीना है कुल मिलाकर फिल्म बहुत हसाती है और वाकर आप यो नहीं अपने होने वाले दामाद को अच्छी तरह से देखें कोई तरी गाहा क्या मिली तभी अदीम चल गई जराव मुस्करा भी ये शमाय जैसे जल गई जरूर एक बार फिर फिल्म हाफ टिकेट को आप मौका दें और आने वाले एपिसोड में ऐसी और भी बढ़िया फिल्मों की मुफसर सी दास्तां आपके सामने जरूर पेश करूँगा ताकि आप और मैं मिलकर गुजरे हुए वक्त को थोई देर के लिए सही दुबारा था सब्सक्राइब करें अलगरा मुवी पार्लोर